Jai Hind to all of you. So my name is Atul Dhiman and welcome to this abhipedia platform powered by Abhimanyu IAS. So आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कौन से ऐसे तरीके होते हैं जिन तरीकों के द्वारा आप अपना जो आपका डिजायर है to become an officer in the military, वो डिजायर आप कंप्लीट कर सकते हैं। 12th स्टैंडर्ड आपने कंप्लीट की, उसके बाद आपके पास ये अपॉर्चुनिटीज सामने आ जाती हैं and the only thing that is left with you is to act on those opportunities. Understood? So ये तीन तरीके होते हैं, तीन तरीके हैं और इन तीन तरीकों की बात करेंगे कि आप ऑफिसर बन सकते हैं आफ्टर कंप्लीटिंग योर 12th स्टैंडर्ड, ठीक है। क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है अवेयरनेस। अवेयरनेस नहीं होती है तो स्टूडेंट की कैपेबिलिटीज़ भी हो, पोटेंशियल भी हो, उसके अंदर, अ, क्षमता भी हो, लेकिन वो कहीं ना कहीं वो चीज़ को पा नहीं सकता। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है अवेयरनेस। तो अवेयरनेस जो है वो सेशन आज आपके पास है। आ, इस अवेयरनेस की बात करेंगे तो, आ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है this is the prestigious defence academy, tri service military academy of Indian, uh, Army, Navy and Air Force, that is NDA National Defence Academy Khadakwasla, ठीक है। सो, uh, इसकी बात होगी, ये भी एक, uh, जरिया है आपके लिए आपकी डिज़ायर को कंप्लीट करने का। लेकिन इससे पहले हम लोग अपनी बात करेंगे अपने प्लेटफॉर्म के बारे में। That abhipedia Defence, uh, has already launched a live course, uh, for NDA 2 2021. So हमारी जो एक्सपर्ट फैकल्टी है, uh, जिसमें हमारे पास मैथमेटिक्स के सर हैं, we have all the faculty with us जो आपको तैयार कराएगी for NDA 2 2021 and NDA 1 2022. इसमें कंप्लीट आपका जीएस पार्ट होगा, आपका कंप्लीट मैथमेटिक्स होगा, इंग्लिश होगा और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि, अ, अ, देखिए बहुत सिंपल तरीका होता है आपको, अ, अगर आपने फोर्सेस में जाना है तो वो, अ, फोर्सेस में जाने के लिए आपके पास अवेयरनेस होनी चाहिए, एक्शन होना चाहिए, एक प्रॉपर जरिया, एक प्रॉपर गाइडेंस होनी चाहिए, मेंटोरशिप होनी चाहिए। सो वो चीज़ वही दे सकता है जिसने ये सारी चीज़ें अपेयर की हैं, क्लियर की हैं और फाइनली जो है अब वो इंसान जो है वो आपको मेंटोर कर रहा है। So that is the only way to make sure कि आपका एफिशिएंट टाइम यूटिलाइजेशन हो और आप अपना जो ड्रीम है उसको आप इंश्योर कर पाएँ कि आप कंप्लीट करें, उसको अचीव कर पाएँ। Understand? So what I am trying to tell you is we have the expert faculty with us, live classes चलती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप कोशिश कीजिए कि, अ, यहाँ पे जल्दी से जल्दी आइए, even if you are in, uh, plus one की कैटेगरी के अंदर भी हैं, अगर आप 10th क्लास की कैटेगरी के अंदर भी हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर आपके सामने गोल है, जितनी जल्दी आप एक्ट करेंगे उस गोल के ऊपर उतनी जल्दी आपका जो लक्ष्य है आपका जल्दी से जल्दी आपको मिलेगा। There is no, uh, doubt in that. अगर लक्ष्य को पाना है तो जल्दी से जल्दी इनिशिएटिव लेना ज़रूरी होता है। तभी आप देखते हो ना हमारे जो पैरा एसएफ होते हैं, स्पेशल फोर्सेस के जवान होते हैं, वो, आ, एक्ट करने से पहले प्रॉपर प्लानिंग कर लेते हैं, प्रॉपर प्लानिंग, और जल्दी से जल्दी करने की कोशिश करते हैं, ताकि जो ऑपरेशन में जैसे ही घुस गए, जैसे बैटल ग्राउंड में घुस गए, उसके बाद सिर्फ उस प्लानिंग के ऊपर एक्ट करना है। तो मैं आपको यही चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप टेंथ क्लास में हैं, आप नाइन्थ क्लास में भी हैं, आप इलेवेंथ क्लास में भी हैं, आप ट्वेल्थ क्लास में भी हैं। This preparation needs maximum dedicated, अगर जिसे कहते हैं ना कि पूरा जी जी जान लगा देना, वो चार महीने की प्रिपरेशन होती है। चार महीने की प्रिपरेशन से आप क्लियर करते हो nda exam, लेकिन जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप कर सक, कर सकते हैं। So the point is what I am trying to tell you is you can directly visit to our portal that is abhipedia, या फिर आप डायरेक्टली हमारे को व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। The WhatsApp is eight eight nine four three two zero eight five zero. So यहाँ पे आप व्हाट्सएप कीजिए and we will definitely going to help you out to make sure कि आपका जो पाथ हो, आपका जो करियर ओरिएंटेशन हो, अगर आपका डिफेंस है तो वो चीज़ जो है आपको अल्टीमेटली मिले ही मिले, चाहे इस एंट्री से मिले या उस एंट्री से मिले, लेकिन वो मिले ही मिले। Understand, commissioned officer at the age of 22, 23, 24 बहुत बड़ी चीज़ होती है, तो मेक श्योर आप उतना इनिशिएटिव भी ले। अंडरस्टैंड। चलिए, अब ये तो सारी चीज़ें हो गई। मैं आपको बताता हूँ जो पहली एंट्री होती है एक कैडेट के लिए, एक बच्चे के लिए जो अपनी 12th pass out या अपेयरिंग कर रहा होता है, उसके लिए सबसे बेस्ट एंट्री है एनडीए, नेशनल डिफेंस एकेडमी की रिटन एग्जाम। सबसे पहले इसका प्रोसेस होता है, आपको पहली बात तो है कि आपको रिटन एग्जाम देना पड़ेगा, फिर आपकी एसएसबी आती है एंड then उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होता है और फाइनली आपकी मेरिट लिस्ट बनती है। सो एनडीए एग्जामिनेशन के अंदर ये एग्जाम बेसिकली दो बार होता है साल के अंदर। बहुत अच्छी चीज़ होती है कि दो बार साल के अंदर हो रहा है और अप्रैल एंड सितंबर के महीने में इसको कंडक्ट किया जाता है। लेकिन अब देखो कोविड के वजह से एग्जाम रुकेगा तो नहीं कि हाँ चलो आज नहीं तो अगले साल करा लेंगे, दो साल बाद करा लें। It is all about defence forces और डिफेंस फोर्सेस में डिले नहीं चलती है, तो इसीलिए इस एग्जाम को सितंबर में नहीं कराया जा रहा, नवंबर में कराया जा रहा है। तो जो लोग NDA 2 2021 की अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, you have time to make sure कि आप अच्छे से तैयार हो सकते हैं, नवंबर के लिए बैठ सकते हैं अगर आप अभी से एक्शन लेना शुरू कर दें, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है। ठीक है, अब when do I apply, you can apply जब भी इसका नोटिफिकेशन आता है अप्रैल सितंबर के एग्जाम का, आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। जैसे सितंबर के एग्जाम का नोटिफिकेशन इस बार जून में आ गया था, जून में आ जाता है, तो it is very easy कि आपको पता चल जाएगा जून में मेरा नोटिफिकेशन आने वाला है। You have to keep visiting those यूपीएससी की वेबसाइट में व्हाट्स न्यू सेक्शन होता है। यूपीएससी की जो साइट होती है वहाँ पे आप देख सकते हो एक सेक्शन होता है व्हाट्स न्यू, डायरेक्टली उसमें जाके यू कैन विजिट दिस, है ना, व्हाट्स न्यू। वैसे तो आप abhipedia defence यूट्यूब चैनल के साथ कनेक्ट रहेंगे तो डेफिनेटली हम लोग we are the first one who will update you regarding this, ठीक है। अब कहाँ पे अप्लाई करेंगे? You can apply directly to UPSC की वेबसाइट के अंदर, वहीं से एप्लीकेशन फॉर्म फिल होता है। अब कितनी वैकेंसीज आती है, देखिए वैकेंसीज जो है वो आ, हमेशा चाहे आपको नोटिफिकेशन में भी लिखी होंगी वो टेंटेटिव होती है, that means वो चेंज हो, हो सकती है पॉसिबली, ठीक है। लेकिन जनरली हम लोग ट्रेंड देखते हैं कि 200 प्लस वैकेंसी indian army के लिए आती है, because NDA is a composite examination जहाँ पे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों के लिए कैडेट्स चूज किए जाते हैं, तो 200 प्लस वैकेंसी यहाँ पे आ सकती हैं, आ जाती हैं जनरली। 70 प्लस वैकेंसी आपकी एयरफोर्स में, 40 प्लस वैकेंसी आपकी नेवी में आ जाती है, अंडरस्टैंड। सो यही जो है 400, 400, 420 और 430 या 450 जो होती है, ये नंबर्स होते हैं एनडीए वैकेंसीज के, अंडरस्टैंड। चलो अब ये आपका क्लियर हो गया। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि आ, कितनी सारी वैकेंसीज जो हैं, देखिए ये सारी वैकेंसीज हमने पढ़ ली। अब देखिए हम लोग बात करते हैं what is the duration of training. If you clear the NDA examination you will be called for SSB interview. SSB clear करने के बाद आपको मेडिकल किया जाता है, पंद्रह, चौदह पंद्रह दिन का मेडिकल होता है, बहुत स्क्रूटनी किया जाता है। उसके बाद मेरिट लिस्ट बनती है एंड then आपका जब सिलेक्शन हो गया उसके बाद आप जो है सीधा जाते हैं एनडीए एकेडमी खड़कवासला पुणे के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे आप जब जाएँगे तो यहाँ पे आपके पास तीन साल की ट्रेनिंग होगी, तीन साल की ट्रेनिंग एनडीए खड़कवासला में होगी और तीन साल के बाद आप जब पास आउट हो जाएँगे आपके पास एक डिग्री भी होगी, जेएनयू जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली की डिग्री भी होगी आपके पास, और उस डिग्री के साथ साथ आपके पास जो है एक टैग होगा that you are a NDA cadet, है ना। आप एनडीए से पास आउट होके आए हो, आप सीधा जाओगे एक साल की ट्रेनिंग के लिए कहाँ पे, इन सारे ट्रेनिंग सेंटर्स में। आईएमए हो गया हमारा indian army के लिए, we have INA also Indian naval academy, फिर इंडियन एयरफोर्स अकेडमी, है ना। तो यहाँ पे आप जाएँगे because देखिए एनडीए जो है वो आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों को ट्रेन करता है, बट आगे जाके क्या है, तीन साल की ट्रेनिंग के बाद आपको जब एक साल की ट्रेनिंग चाहिए तो वो ट्रेनिंग आपको अपनी फील्ड की ट्रेनिंग चाहिए। जैसे आर्मी के लिए अपना आईएमए है, एयरफोर्स के लिए अपना एयरफोर्स अकेडमी है, इस तरीके से होती है आपकी सर्विस ऑफ प्रेफरेंस के बेसिस पे। Will there be any expenses during the training? देखिए it is all about defence. आप अपनी जान लगाओगे जब आप ट्रेनिंग से पास आउट हो जाओगे, जेंटलमैन कैडेट से आप आर्मी ऑफिसर बन जाएँगे या air force officer, naval officer बनेंगे, तो यहाँ पे आपकी जान की बाजी लगती है। और जान की बाजी जो है हमारे जो सोल्जर्स हैं वो अब लगाते हैं, तो उनके लिए क्या एक्सपेंसेस होंगे ट्रेनिंग के? कुछ भी एक पैसा ना आपके पेरेंट्स को खर्चने की ज़रूरत है, ना आपको खर्चने की ज़रूरत है। ट्रेनिंग के दौरान और ट्रेनिंग से पहले भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सारा का सारा खर्चा उठाती है आपके लिए, अंडरस्टैंड। सो कोई भी पैसे की ज़रूरत नहीं पड़ती, इनफैक्ट जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं वो गवर्नमेंट उठाती है और साथ ही साथ आपको मंथली स्टाइफंड भी दिया जाता है। लेकिन मंथली स्टाइफंड दिया तो जाएगा, लेकिन आपको एकदम से हर ऐसा नहीं कि आप उसको निकाल सकते हैं, वो बेसिकली टर्म ब्रेक होता है, उस टाइम पे आप उसको पैसे को निकाल पाते हैं, वैसे वो क्राइटेरिया होता है, ऐसा नहीं कि मंथली आप पैसा निकाल लेंगे यहाँ से, ठीक है। सो हमने देख लिया एनडीए की ये एंट्री होती है, बहुत ही ज़बरदस्त एंट्री है और इस एंट्री के दौरान जो है बच्चा अगर सेलेक्ट हो जाता है तो ये सबसे बड़ी चीज़ होती है एनडीए एंट्री के थ्रू, क्योंकि एनडीए के थ्रू ही बच्चा जो है आगे जाके प्रमोट होते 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 जनरल रैंक से पहुंच पहुंच पाता है, जनरल रैंक पहुंच पाता है। सो पॉइंट यहाँ पे है chief of air staff, navy staff and Indian army staff. ये चीफ बनने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलेगा 99.9% केसेस में that NDA का ही पास आउट बच्चा आईएमए जाता है, आईएमए से फिर पास आउट होके फिर वो officer बनता है और यही लोग जो हो आगे जाके चीफ बनते हैं हमारी ट्राई सर्विसेज के, ठीक है। सो uh, बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ, what I personally felt is कि एनडीए जो एंट्री होती है ना, यहाँ पे आपका जो एसएसबी क्लियरेंस रेट होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे स्टूडेंट जो होता है वो फैब्रिकेटेड नहीं होता, उसको ये नहीं समझाया जाता है अरे तूने इस क्वेश्चन को इस तरीके से आंसर देना है। अब कई बार ऐसी तो ज़्यादा उसको ना मॉनिटर नहीं किया जाता है ना, जैसे सीडीएस के दौरान क्या होता है, सीडीएस में तीन साल मिल जाते हैं ना ग्रेजुएशन के टाइम पे। सो बच्चा क्या करता है, कहीं यहाँ से कोचिंग ले लेता है एसएसबी की, कहीं वहाँ से कोचिंग ले लेता है और अपना जो जेन्युइननेस है उसकी वो खत्म हो जाती है। तो फिर एसेसर उसको डिफाइन कर लेता है, पता लगा लेता है एसएसबी के दौरान, तो उसको फिर रिजेक्शन पे रिजेक्शन, स्क्रीन आउट या कॉन्फ्रेंस आउट मिलते रहते हैं। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर एनडीए के थ्रू आप जाते हैं तो वहां पे पॉसिबिलिटी ऑफ सिलेक्शन बढ़ जाता है बच्चों का, क्योंकि वहां पे ऐसा नहीं होता कि किसी एक्स जीटीओ ने ये आपको बोल दिया, एक्स साइकोलॉजिस्ट ने ये आपको बोल दिया, आप उसको फॉलो कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। आपके पास टाइम ही कम होगा, है ना। तो जब टाइम कम होगा तो आप खुद के अंदर ही सेल्फ ज़्यादा दिखा पाएंगे एसएसएस को जो सामने बैठे होंगे, रादर देन किसी ने आपको समझाया होगा वो कम दिखा पाओगे, है ना। अब दूसरी एंट्री होती है that is technical entry scheme. This is also a very very good entry scheme. अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कोई एग्जाम नहीं देना पड़ता, जैसे एनडीए के सिचुएशन में एग्जाम था, बट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एग्जाम नहीं है, यहाँ पे डायरेक्टली सेकंड स्टेप आपके सामने आ जाएगा, that is direct SSB entry. Direct SSB entry. कितनी वैकेंसीज होती हैं, how many vacancies are there, लगभग वैकेंसीज तो काफ़ी कम होती है, 90 वैकेंसीज होती हैं। और ये जो एंट्री होती है that is only for the Indian army, ठीक है।
indian army के लिए ये वैकेंसीज होती है और आपने ये भी अंडरस्टैंड करना है कि यहाँ पे ना कट ऑफ थोड़ी सी ज़्यादा जाती है। ऑब्वियसली यहाँ पे एग्ज़ाम नहीं होता, यहाँ पे डिपेंड करता है कि आपका जो स्कोर है आपके एग्ज़ाम के अंदर, एकेडमिक्स के अंदर, वो कितना ज़्यादा है। तो वो ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको पॉसिबिलिटी है कि कॉल लेटर एसएसबी का मिल जाएगा। चलो, what is the educational criteria? बहुत सिंपल सी चीज़ है, आपके पास कंपल्सरी सब्जेक्ट्स होने चाहिए इस एंट्री में। कौन से? Maths, physics and chemistry. PCM आपके पास कंपल्सरी सब्जेक्ट होना चाहिए। ओके, now कहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं? You can, uh, you can apply in May, June या अक्टूबर, नवंबर। यहाँ पर भी सिमिलर है कि दो सेशंस होते हैं, दो सेशंस के अंदर आपको दो बार जो है ये, uh, टीईएस की एंट्री का कॉल लेटर आ सकता है। अगर आप उस चीज़ के अंदर एलिजिबल है, आपके पीसीएम में अच्छे मार्क्स आए हैं तो उसमें आ सकता है। Now the point is कहाँ पे अप्लाई करेंगे। अच्छा, ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को यूपीएससी नहीं बल्कि एक, अ, साइट है हमारी join indian army. ये आपको शायद दिख नहीं रहा होगा, it is join indian army, ठीक है, indian army. तो इस साइट को आप जैसे ही खोलेंगे आपको सामने जो है, अ, ऑफिसर वाला जो कैटेगरी होगा, वहाँ पे ऑफिसर होता है, एनसीओ जेसीओ वाला कैटेगरी है। आपने ऑफिसर वाली कैटेगरी के अंदर क्लिक करना है and you will find this notification very clearly. Understand. इसका जो एज ग्रुप है that is 16, अ, साढ़े सोलह से लेके साढ़े उन्नीस तक का होता है, बट जो नोटिफिकेशन होता है उसमें ये साढ़े सोलह साढ़े उन्नीस नहीं लिखा होता, वहाँ पे सिंपल ये लिखा होता है कि 2003 में बच्चे का डेट ऑफ, अ, फर्स्ट जनवरी 2003 से लेके, अ, अ, कितना, अ, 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 सेकेंड जनवरी 2006 तक का है ना। तो इस तरीके से आपकी डेट ऑफ बर्थ डिफाइन की जाती है। अगर उस डेट ऑफ बर्थ में आप आते हैं, it is good, you are eligible for that. Understand. तो ये चीज़ आपने ध्यान देनी है। अब duration of the training for technical entry schemes, अ, के थ्रू जब बच्चा जाता है तो ट्रेनिंग कितने साल की होती है? सिंपल इसमें यह होता है कि you will be train for 1 year at OTA Gaya. Gaya में ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी में आपको ट्रेन किया जाएगा और उसके बाद 4 साल की ट्रेनिंग सीएमई पुणे में होगी, एमटीसीई मा-, महाऊ में होगी एंड एमसीईएमई सिकंदराबाद में। इनके अपने स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग सेंटर्स होते हैं, वहाँ पे इनकी ट्रेनिंग होती है। अंडरस्टैंड। और एक्सपेंसेस आपको देने पड़ेंगे? बिल्कुल भी नहीं देने पड़ेंगे, there is no expenses, सब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उठाती है। आपको मंथली स्टाइपेंड भी दे-, दिया जाता है इस तरीके से। सो, ये जो ट्रेनिंग स्केड्यूल है वो थोड़ा सा अलग है एनडीए के ट्रेनिंग स्केड्यूल से। आपको 1 साल की ओटीए गया में मिलेगी एंड 4 साल की आपको अलग-अलग ट्रेनिंग सेंटर्स में मि-, मिलेगी। This is all about second entry of technical entry scheme की ये, अ, टेक्निक टीईएस का जो है हमारा दूसरा तरीका है। अब देखिए तीसरा जो है that is plus two Navy BTech entry, plus two navy BTech entry, इसमें भी क्या रहता है, इसमें भी आपको एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है, it is a direct SSB entry. So it is a good thing कि आपको सीधा एसएसबी ही जाना है, no need to give the exam, क्योंकि nda exam थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है आज के टाइम पे। लेकिन जो बच्चा एक्चुअल डिफेंस एस्पिरेंट है वो नेवी के लिए अप्लाई कर रहा है, इस एंट्री के लिए भी, टीईएस के लिए भी और एनडीए के एग्जाम के लिए भी, अंडरस्टैंड। अब how many vacancies are there, तो एंट्री फॉर इंडियन नेवी के लिए होती है। सो वैकेंसीज टेंटेटिव होती है, कभी 50 होगी, कभी 100 होगी, कभी 150 होगी, इतना इतना वेरिएशन आता रहता है। सो इंडियन नेवी के लिए ये जो है एंट्री होती है, ठीक है। सो इसमें एजुकेशनल क्राइटेरिया क्या होता है, देखिए सिंपल है, आपने अपनी 12th जो है वो पास की हो, ठीक है, किसी भी बोर्ड से की हो कोई दिक्कत नहीं है, बट आपके जो है एटलीस्ट 70% मार्क्स जो होने चाहिए वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स में होने चाहिए, 70% मार्क्स होने चाहिए। अब passing in each subject mandatory and this, so आपने एग्रीगेट में तो सत्तर प्रतिशत, फिफ्टी, सेवेंटी परसेंट आप मार्क्स ले आए पीसीएम में, लेकिन आपके फिजिक्स के अंदर कम मार्क्स आ गए। सो पॉइंट यहाँ पे है कि पासिंग जो होना चाहिए that needs to be there, passing percentage होना चाहिए हर सब्जेक्ट के अंदर और एग्रीगेट मिला के 70% होना चाहिए, ठीक है। और एटलीस्ट 50% मार्क्स इन इंग्लिश, इधर क्लास इलेवन, अ, टेंथ में अगर इंग्लिश है तो ठीक है, आपके 50% मार्क्स इंग्लिश में होने चाहिए, या फिर आपके 50% मार्क्स 12th में होने चाहिए इंग्लिश सब्जेक्ट के अंदर मिनिमम, ठीक है। Candidate who have appeared for JEE mains, अब यहाँ पे ना एक ट्विस्ट है, ट्विस्ट यहाँ पे ये है कि एक तो हमने पढ़ लिया कि 12th में आपके 70% पीसीएम में होने चाहिए, इंग्लिश आपकी 10th में है तो उसमें एटलीस्ट 50% या 12th में है तो उसमें एटलीस्ट 50% होने चाहिए। बट यहाँ पे एक चीज़ और है, यहाँ पे बात किया जाता है कि जो बच्चा जेई, अ, अ, जो ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जाम होता है, इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम मेंस के लिए जो बच्चा बैठा हुआ है उसको भी कंसिडर किया जाता है, जैसे कि कॉल अप फॉर, तो कॉल अप लेटर जो एसएसबी के लिए डायरेक्टली मिल जाता है बच्चे को, वो किस बेसिस पे मिलेगा, वो JEE mains all India rank के ऊपर मिलेगा। It is not advance but it is JEE mains, understand. So आपने ये याद रखना है कि मेरे एलिजिबिलिटी नेवी के लिए क्या-क्या होनी चाहिए, वो 70%, अ, पीसीएम के अंदर होना चाहिए, इसके अलावा 50% इंग्लिश के अंदर होना चाहिए, और नेक्स्ट ये अगर एलिजिबिलिटी आपकी हो जाती है तब आपका जेईई मेंस का जो स्कोर है, एआईआर है, उसको चेक किया जाएगा और उसी के बेसिस पे आपको कॉल लेटर भेजा जाएगा। अंडरस्टैंड हो गया। अब कब, इसमें भी वही है कि दो बार इसके सेशंस होते हैं, जून नवंबर के टाइम पे इसके एंट्री होती है। Where do I apply? You can directly apply to join Indian Army. Join Indian Army के अंदर आप अप्लाई कीजिएगा and you will get the complete, uh, clarity about this entry. This is a very good entry, आप कुछ कोशिश ज़रूर कीजिएगा इस एंट्री के थ्रू। चलिए, so what should be the age? अब एज तो उतनी ही है जितनी हम लोग पहले जिस जितने भी हमने देखे एंट्रीज, उसमें साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस वाली एज ही है। अब at the time of joining the course, ठीक है, याद रखिएगा। सो ये हमारी इस तरीके से है। अब अगेन हम लोग बात करते हैं ड्यूरेशन ऑफ द ट्रेनिंग क्या होती है। आपको चार साल तक Indian naval academy Ezhimala Kerala में ट्रेन किया जाएगा, चार साल तक। उसके बाद आपके जो एक्सपेंसेस है, कुछ एक्सपेंसेस नहीं लगेंगे, आपको मंथली स्टाइफंड दिया जाएगा and this is what the same pattern we see. तो आपके पास एक एनडीए का ऑप्शन है, बहुत तगड़ा ऑप्शन है, आपके पास टेक्निकल एंट्री का ऑप्शन है और आपके पास नेवल बीटेक एंट्री का ऑप्शन है। आपने पूरी जी जान लगानी है एंड you make sure कि अगर आपके पास ये जो साइंस है, पीसीएम वगैरह है, तो आप डेफिनेटली इन तीनों एंट्री के लिए अपने आप को तैयार कीजिए। और अगर आपको गाइडेंस चाहिए, मेंटोरशिप चाहिए, I have seen this process, I have clear these processes, I have clear in number of times. तो अगर आपको मेंटोरशिप चाहिए तो I have given you the number also, आप उस नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए and do let us know. We already have started this live batch, ठीक है, लाइव बैच हमने स्टार्ट कर दिया है एंड अगर आपको कोई डाउट क्वेरी होगा do let us know as soon as possible, ठीक है। uh, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है फौजी की क्विकनेस इन द डिसीजन। वो अपना rational mind, logical thinking, practicality को सब कुछ मिला के डिसीजन लेता है, क्विक लेता है और उस पर अमल रहता है, ठीक है। चलिए मैं आपको नेक्स्ट क्लास में देखूंगा, मिलूंगा और thank you, जय हिंद।